रुको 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 मुझे वो स्टेप फिर से दिखाओ तो ठीक है देखें एक स्टेप मेरी तरब से हैं ऐसे एक दो एक या बहुत मसा रहा है तुम्हारे डैड 20 साल पहले ऐसी बहुत सी चीज़े करते थे अहा लेकिन अब सब भूल गये मुझे भी ऐसा ही लग रहा है लेकिन मैं जब रेटायर हो जाऊंगा तब वो अपने अलफाज वापस ले लेगी मुझे तो कोई उम्मीद नहीं है रहने दो ऐसा क्या हुआ है जो इतनी खुश लग रही है वो अपने बेटे के साथ मुराद से पैच अब हो गया है और क्या है वैसे विमा कुछ वक्त से कितना कुछ बुराई घट रहा है हमारे साथ लेकिन मामला इन्होंने सुझाया कैसे मुराद तो बिघ्री में धिरिया को कॉल किया है उन्होंने मिलकर आपसमे बात की आपने रही हूं सब्सक्राइब गोट पीच्लाफ के लिए जितना मुराद को मैं जानते हूँ अगर वो सही हागे हागे सर्फ मेहा अर्कित मर अलीश मेश्य को जो जो खाय बना रहे हिनी सुखता को विसले दोदीनों से मेरे साथ बहुत अच्छा पर ठांश आऴे आए अच्छा और रही हो तो विशे बता हों की क्या स्ट्रेट कर रहे हैं हम फ्यूचर में आने आने वाले दिन कर रहे हैं हैं ँ्충ूल हम बहुत कुछ सेलिब्रेट करने वाले हैं बोद इस एंगेजमेंट शादी बस देखती जाओ मुबारुक हो अपर पुराने ख्यालों से सरा बाहर आजाओ लोगों को अकेला छोड़ दो वैसे भी तुम यंग हो खुबसूरत हो तुम और मिल जाएगा और तुम उससे शादी कर ले ला है मैं यह सब करने वाली हूं मुराद के साथ तुम अभी भी वही बकवास कर रही हो खयालों से बाहर आओ दी दैम एहसान नहीं होने वाला अपने फ्यूचेर पी ध्यान दो जिन्दगी सप्राइजस से भरे हुई है जिन्दगी नहीं पर मैं फुल अफ सप्राइजस हो तुम आल मैडम क्या प्रब्लम है इसकी पता नहीं ठीक से चल क्यों नहीं रहा है तुम बेबजाए से कोस रही हो इसकी कोई गलती नहीं तुमने इसका कबर ही नहीं लगाए बताने के लिए थैंक यूँ लगता है गोलियों का असार अभी तक उत्रा नहीं सुभा सुभा ये क्या करने बैठ गई मैंने सारा सामान रखा डिशिस दोकर रख दी और जाने से पहले मैं सोच रहे थे आपके लिए कुछ हल्दी बना दे तो किस लिए किस लिए मतलब आपके नाश्टे के लिए वो नहीं लेकिन तुम कहीं जा रही हो घर जा रही हूँ नहीं जाओं क्या हाँ जरूर जाओ मुझे लगा तुम्हारे जाने से पहले हम साथ में ब्रेक्फिस्ट चीक है करते है ना करेंगे ब्रेक्फिस्ट इपैक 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 हाँ तुम पिछले दो गंटे से ऐसी पड़ी हो प्लीज उठो इपैक मेरी बात सुनो देखो मैं केक बना कर लेकर आई हूँ कम से कम टीज तो कर लो इसे मुझे नहीं चाहिए आसल मुझे बस ऐसे ही रहने दो तुम यहां मेरे सर पर चड़ कर क्यों बैठी हो तुम यहां इस वक्त क्या कर रहे हो मैं तुम्हें लेने आया हूँ मैंने तुमसे कहा था तुम यहां नहीं आओगे तुमने प्रॉमिस किया था मैंने सारी जानकारी निकाल दी है आंटी यहां घर पर नहीं है मुझे पता है आसल तुमसे यह उम्मीद नहीं थी हाँ मैंने यह इंफॉमेशन जरूर लीकिये है पर मेरा इसके पीछे का मकसद बहुत अच्छा था इपक तुम अच्छा मैसूस करती हो जब तुम कैरन से मिलती हो तुम्हारे अंदर अच्छा बदलावाता है ऐसा है देखो मैं नहीं जानती तुम दोनों ने मिलकर क्या खेचडी पकाई है मेरे पीछे पर मेरा मूड अच्छा नहीं है क्यारं कोई ड्रामा मत करना और मुझे पंगा मत लेना हाँ ठीक है इसी लिए तो मैं यहां आया हूँ ताकि तुम मुझे जी भरके पिटो और अपना सारा गुस्सा मुझ पर निकाल अब चलो चलते हैं यहां से कहां पर मैं कहीं नहीं आने वाली तुमसे पूछा नहीं है चलने के लिए काया है क्या रहे हो चलने के उतारो आसला यह मुझे मार डाले उससे पहले हम चलते हैं जो ची जा जी बोले हैं पी यह मुझे कित्नाब करके लें जा रहा है इस अपनी खुची से तोड़ी फासी दीम है मुझे याद ने आखरी पार चुट्टी पर कभी या था इजमेर ट्रिब भी कैंसल उसके लिए माफ़ी चाहते हूं पर आप हमेशा चुट्टी पर जा सकते हैं आप कंपनी के बॉस हैं ऐसा नहीं है आज सारड़े और दोपहर भी हो चुके अब सिर्फ रात के लिए जाक आप चीज़े कॉम्प्लिकेट करते हैं लेकिन मुझे लगता हम वीकेंड पर कुछ कर सके हैं जैसे की क्या पूल में स्विमिंग मैं स्विमिंग करना नहीं जानती हूं आप स्विमिंग करना और मैं देखूंगे आपको मैं से खा दूंगा मैं स्विमिंग करने में कुछ जाद है खराब हूं इससे तो अच्छा है मैं यहां नाश्ता खतम करके निकल जाओं मुझे लगता जिससे स्विमिंग नहीं आती उसे जिन्दगी जीना ही नहीं आता क्या आप मुझे चालेंज कर रहे हो जी नहीं आपने प्लॉईस को चालेंज नहीं करता है अच्छा मतलब मैं एंप्लॉई नहीं होती तो चालेंज करते क्या कहा था आपने हर शर्त की कीमत होती है राइट आच्छा हाँ अगर कोई बुरी तरन से हार जाए तो राइट अहां लेकिन मैं तुम्हारे हारने के बाद भी कुछ लिए बिना ही चला जाओंगा तुम सही हो इस बार सवाल पूछने की बारी मेरी ता तो पूछा अश्क लाफ तान लामास